नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। महाराष्ट्र सरकार ने परमबीर सिंह को सस्पेंड कर दिया है। महाराष्ट्र में किसी डीजी रैंक के अधिकारी को इससे पहले कभी भी सस्पेंड नहीं किया गया। वहीं महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के 28 संदिग्ध मरीज पाए गए हैं, जो हाल ही में विदेश से लौटे हैं। ये सभी मरीज महाराष्ट्र के तीन सबसे बड़े शहर मुंबई, ठाणे और पुणे के हैं। इस बीच आयकर विभाग ने हाल ही में पुणे के डेयरी उद्योग से जुड़े समूह और मुंबई के एसआरए परियोजना से जुड़े बिल्डर के ठिकानों पर छापेमारी कर 500 करोड़ रुपए से ज्यादा के काली कमाई का खुलासा किया है। उधर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद 6 दिसंबर को रायगढ़ के दौरे पर जाएंगे। राष्ट्रपति रायगढ़ किले पर छत्रपति शिवाजी महाराज का अभिवादन करेंगे। इसके अलावा प्रदेश के उद्योग मंत्री सुभाष देसाई ने दावा किया है कि महाराष्ट्र के उद्योग दूसरे प्रदेशों में नहीं जाएंगे। देश में औद्योगिक निवेश के लिए उद्योगपतियों की पहली पसंद महाराष्ट्र ही है। प्रदेश की मिलीजुली इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
महाराष्ट्र सरकार ने परमबीर सिंह को सस्पेंड कर दिया है। महाराष्ट्र में किसी डीजी रैंक के अधिकारी को इससे पहले कभी भी सस्पेंड नहीं किया गया। परमबीर सिंह करीब छह महीने से लापता थे, इसलिए महाराष्ट्र पुलिस की अर्जी पर कुछ दिनों पहले मुंबई की एक कोर्ट ने उन्हें भगोड़ा घोषित कर दिया था। परमबीर को सस्पेंड करने के लिए जारी आदेश में महाराष्ट्र सरकार ने उनके खिलाफ मुंबई में मरीन ड्राइव, कल्याण में बाजारपेठ, कोपरी और ठाणे में दर्ज कई एफआईआर का जिक्र किया। इनमें से कई उगाही से जुड़ी हुई है। इन एफआईआर से जुड़े कुछ केसों को बाद में सीआईडी को ट्रांसफर कर दिया गया। परमबीर सिंह के खिलाफ कांदिवली क्राइम ब्रांच और महाराष्ट्र एसीबी भी जांच कर रही है। परमबीर सिंह का ऐसा कहना है कि उन्हें इन सभी केसों में झूठा फंसाया गया और इस आधार पर उन्होंने गिरफ्तारी से प्रोटेक्शन के लिए पिछले पखवाड़े सुप्रीम कोर्ट में याचिका भी दायर की थी। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें इन सभी केसों में 6 दिसंबर तक प्रोटेक्शन भी दिया है, मतलब 6 दिसंबर तक वह गिरफ्तार नहीं हो सकते। बहरहाल पूर्व डीजीपी और देश के सबसे सम्मानित अधिकारियों में से एक जूलियो रिबेरो ने एक अखबार में कॉलम में लिखा है कि मुंबई शहर में और शायद देश में पहली बार है कि इतने उच्च पद के एक पुलिस अधिकारी को भगोड़ा करार दिया गया। ये वाकई बहुत ही शर्म की बात है। महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के 28 संदिग्ध मरीज पाए गए हैं, जो हाल में विदेश से लौटे हैं। ये सभी मरीज महाराष्ट्र के तीन सबसे बड़े शहर मुंबई, ठाणे और पुणे के हैं। इन संदिग्ध लोगों में से 10 लोग मुंबई शहर के हैं, जबकि बाकी लोग ठाणे और पुणे के हैं। ये सभी लोग पिछले एक महीने के दरमियान विदेश से महाराष्ट्र में आए हैं।
इनमें से 25 लोग विदेश से लौटे हैं, जबकि तीन लोग इनके संपर्क में आने की वजह से संक्रमित हुए हैं। इन सभी लोगों की कोरोना की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। फिलहाल ये सभी ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित है या नहीं, इसकी जांच के लिए सभी के सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजे गए हैं। रिपोर्ट अगले सप्ताह तक आने की संभावना है। बीते एक महीने की बात करें तो मुंबई में विदेश से लौटे हुए लोगों की संख्या ढाई हजार से भी ज्यादा है। ये सभी लोग हाई रिस्क कंट्रीज में शामिल 40 देशों से वापस आए हैं। स्थानीय प्रशासन की तरफ से ऐसे सभी लोगों की लिस्ट तैयार की गई है और उनकी तलाश की जा रही है। इन सब में जिन 861 लोगों की पहचान हो पाई है, उनमें से 25 लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। बीते 24 घंटों में ओमिक्रॉन के संदिग्ध लोगों की संख्या मुंबई में बढ़कर 9 हो चुकी है, जिनमें से 5 लोग ओमिक्रॉन के नए संदिग्ध मरीज हैं। इनमें से एक मरीज लंदन, जबकि बाकी 4 दक्षिण अफ्रीका, पुर्तगाल, मॉरिशस और जर्मनी से लौटे हैं। आयकर विभाग ने हाल ही में पुणे के डेयरी उद्योग से जुड़े समूह और मुंबई के एसआरए परियोजना से जुड़े बिल्डर के ठिकानों पर छापेमारी कर 500 करोड़ रुपए से ज्यादा की काली कमाई का खुलासा किया है। आयकर विभाग के मुताबिक पुणे के इस समूह से जुड़े 6 शहरों के 30 ठिकानों पर 25 नवंबर को छापेमारी की गई थी। इस दौरान 400 करोड़ रुपए के काले धन का खुलासा हुआ है। इसके अलावा आयकर विभाग ने 2.5 करोड़ की नकदी और जेवर भी बरामद किए हैं। अभी कुछ बैंक लॉकरों की छानबीन की जानी है। जांच में आयकर विभाग ने पाया कि जानबूझकर लेन देन का सही हिसाब नहीं रखा गया है और भारी मात्रा में लेन देन नकद के रूप में किया गया। इसके अलावा पशुओं की मौत और बिक्री में घाटा दिखाकर भी कई चोरी की गई। इस तरह आयकर विभाग ने झोपड़पट्टी पुनर्वसन परियोजना से जुड़े मुंबई के एक बिल्डर के ठिकानों पर भी 25 नवंबर को ही छापेमारी की थी। मुंबई और नई मुंबई के 30 ठिकानों पर छापे के दौरान आयकर विभाग ने 100 करोड़ रुपए के काले धन की जानकारी हासिल की है। जांच में आयकर विभाग ने पाया कि बिल्डर ने लोगों को झोपड़े खाली करने के लिए नकद रकम तो दी है, साथ ही झोपड़े जबरन खाली करवाने के लिए भी लोगों को पैसे दिए गए हैं। ये भी खुलासा हुआ है कि समूह ने 300 करोड़ रुपए का भुगतान किया है, लेकिन इस दौरान टैक्स कटौती कर उसका भुगतान नहीं किया गया। छापेमारी के दौरान 6 करोड़ रुपए नकद भी बरामद किए गए हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद 6 दिसंबर को रायगढ़ के दौरे पर जाएंगे। राष्ट्रपति रायगढ़ किले पर छत्रपति शिवाजी महाराज का अभिवादन करेंगे। बता दें कि साल 1980 में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी शिवाजी महाराज की 300वीं पुण्यतिथि के मौके पर रायगढ़ किले पर पहुंची थी। साल 1985 में तत्कालीन राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह और 3 अप्रैल 1999 को तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी भी रायगढ़ किले पर आए थे। राज्यसभा सांसद छत्रपति संभाजी राजे ने बताया कि राष्ट्रपति 6 दिसंबर को दोपहर 12 बजे सेना के हेलीकॉप्टर से रायगढ़ किले पहुंचेंगे। वे रायगढ़ किले पर शिवाजी महाराज का अभिवादन करने के बाद रायगढ़ जिला प्राधिकरण के पिछले 4 सालों के किले के संवर्धन और संरक्षण कार्य का जायजा लेंगे। संभाजी राजे ने कहा कि मैंने राष्ट्रपति को रायगढ़ किले पर आने का निमंत्रण दिया था, जिसके बाद उन्होंने इस यात्रा के लिए सहमति दी। संभाजी राजे ने कहा कि राष्ट्रपति कोविंद शिव भक्त है। वे दिल्ली में साल 2018 में अखिल भारतीय शिवराज्याभिषेक महोत्सव समिति की ओर से आयोजित शिव जयंती उत्सव में प्रमुख अतिथि के तौर पर आए थे। उस समारोह में राष्ट्रपति को शिवाजी महाराज का तैल चित्र भेंट किया गया था। इसके बाद ये तैल चित्र राष्ट्रपति भवन में लगाया गया।
प्रदेश के उद्योग मंत्री सुभाष देसाई ने दावा किया कि महाराष्ट्र के उद्योग दूसरे प्रदेशों में नहीं जाएंगे। देसाई ने कहा कि देश में औद्योगिक निवेश के लिए उद्योगपतियों की पहली पसंद महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में उद्योग पूरक वातावरण होने के कारण देश में सबसे अधिक औद्योगिक निवेश महाराष्ट्र में होता है, इसलिए महाराष्ट्र के उद्योग बाहर नहीं जाएंगे। देसाई ने कहा कि दुबई में आयोजित वर्ल्ड एक्सपो में 25 सामंजस्य करार पर हस्ताक्षर हुए हैं। इससे राज्य में 15,000 करोड़ रुपए का निवेश होगा। इसके जरिए राज्य में 30,000 से अधिक प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार पैदा होगा। देसाई ने कहा कि केंद्र सरकार ने विश्व व्यापार केंद्र को मुंबई के बजाय गुजरात में स्थापित करने को मंजूरी दी है, लेकिन महाराष्ट्र सरकार मुंबई में विश्व व्यापार केंद्र स्थापित करके रहेगी। इसी क्रम में देसाई ने कहा कि प्रदेश के पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे के मुख्यमंत्री ममता से मिलने पर शेलार के पेट में दर्द हुआ है। शेलार ने आदित्य और ममता की मुलाकात की आलोचना की है, लेकिन गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने भी मुंबई में आकर उद्योगों को आकर्षित किया। देसाई ने कहा कि मेरा शेलार से सवाल है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जब मुंबई आए थे तो उस समय शेलार क्यों चुप थे? उन्होंने योगी के दौरे की निंदा क्यों नहीं की?
ब्रिटेन में हुए एक ताज़ा शोध में सामने आया कि दुनिया भर में इस्तेमाल की जा रही सात वैक्सीन की बूस्टर डोज ने वैक्सीन लगवाने वाले लोगों में जोरदार रोग प्रतिरोधक क्षमता पैदा की है। इन सात वैक्सीन में भारत में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल हो रही कोविशील्ड भी शामिल है। ये ओमिक्रॉन से लड़ने में सक्षम है। वहीं बिहार के जमुई जिले के सोनो इलाकों में कहीं मौजूद गोल्ड की खदान में इतना सोना है जितना देश में और कहीं नहीं है। खान, कोयला एवं संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने इस बात की पुष्टि की है। उधर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि मेरी ग्रीन हाइड्रोजन पर बसें, ट्रक और कार चलाने की योजना है, जो शहरों में सीवेज के पानी और ठोस कचरे का उपयोग करके बनाई जाएगी। इस बीच भारत में ओमिक्रॉन के दो कंफर्म केस मिलने के बाद दक्षिण अफ्रीका से आने वाले यात्रियों की जांच तेज कर दी गई है। तो केरल में राजनीतिक रंजिश थमने का नाम नहीं ले रही है। इस प्रदेश में माकपा और आरएसएस के बीच अदावत हिंसक होती जा रही है। अब एक माकपा नेता की चाकू से गोदकर हत्या कर दी गई। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे आप मेरे साथ।
दुनिया भर में तेजी से फैल रहे कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट के खतरे के बीच ब्रिटेन में हुए एक ताज़ा शोध में भारत समेत पूरी दुनिया के लिए खुशखबरी सामने आई है। दुनिया भर में इस्तेमाल की जा रही सात वैक्सीन की बूस्टर डोज ने वैक्सीन लगवाने वाले लोगों में जोरदार रोग प्रतिरोधक क्षमता पैदा की है। इन सात वैक्सीन में भारत में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल हो रही कोविशील्ड भी शामिल है, जिसे ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका ने बनाया है। ये शोध उन लोगों पर किया गया है जिन्होंने या तो कोविशील्ड वैक्सीन लगवाया है या फाइजर की डोज। पहली बार अध्ययन किया गया जिसमें वैक्सीन की दो डोज देने के बाद तीसरी डोज दी गई। इससे पहले हुए शोध में ये पता चला था कि कोविशील्ड और फाइजर की दो डोज देने पर छह महीने बाद भी अस्पताल में भर्ती कराए जाने और मौतों के खिलाफ क्रमशः उनासी और नब्बे की प्रतिशत सुरक्षा मिली है। इस शोध में 2878 वयस्क शामिल थे और पाया गया कि इन सात वैक्सीन से कोई सुरक्षा खतरा नहीं है। वैक्सीन लगवाने के बाद थकान, सिरदर्द और जिस जगह पर वैक्सीन लगी है वहां दर्द जैसे सामान्य लक्षण ही देखे गए। ये लक्षण ज्यादातर युवा लोगों में ही देखे गए। हालांकि 24 ऐसे भी लोग थे जिन्हें गंभीर साइड इफेक्ट का सामना करना पड़ा। शोध में ये परिणाम कोरोना के अल्फा, बीटा, डेल्टा और चीन में पहली बार मिले कोरोना वायरस के खिलाफ मापे गए।
बिहार के जमुई जिले के सोनो इलाकों में कहीं मौजूद गोल्ड की खदान में इतना सोना है जितना देश में और कहीं नहीं है। बिहार बीजेपी के अध्यक्ष और लोकसभा सदस्य संजय जायसवाल ने इस शीतकालीन सत्र में इसको लेकर केंद्र सरकार से जानकारी मांगी थी। उन्होंने सवाल पूछा कि क्या वाकई देश में सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार बिहार में है। इसके जवाब में खान, कोयला एवं संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने इस बात की पुष्टि कर दी। केंद्रीय खान, कोयला एवं संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने एक खत के जरिए बताया कि देश में कुल पाँच सौ एक दशमलव तिरासी टन का प्राथमिक स्वर्ण अयस्क भंडार है, जिसमें छह सौ चौपन दशमलव चौहत्तर टन सोना है। इसमें चवालीस फीसदी सोना केवल बिहार में पाया गया है। प्रदेश के जमुई जिले के सोनो क्षेत्र में सैंतीस दशमलव छह टन धातु अयस्क सहित दो सौ बाईस दशमलव आठ सौ पचासी मिलियन टन स्वर्ण धातु से संपन्न भंडार मिला है। देश में मौजूद कुल स्वर्ण भंडार का अकेले चौवालीस फीसदी सोना जमुई के सोना करमटिया इलाके में मिलने से लोग झूम रहे हैं। इसी इलाके के चुरहित गांव के निवासियों के मुताबिक वो लोग बचपन से ही ये देखते आ रहे हैं कि आठ किलोमीटर के दायरे में मिट्टी में चमकने वाली धातु दिखाई देती है, जो कुछ और नहीं बल्कि सोना है। यहाँ के निवासियों के मुताबिक काफी पहले तो यहाँ की मिट्टी में सोने के बिल्कुल बारीक टुकड़े तक मिलते थे। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि मेरी ग्रीन हाइड्रोजन पर बसें, ट्रक और कार चलाने की योजना है, जो शहरों में सीवेज के पानी और ठोस कचरे का उपयोग करके बनाई जाएगी। Nagpur में शुरू की गई सात साल पुरानी एक परियोजना के बारे में बात करते हुए गडकरी ने कहा कि यहाँ सीवेज के पानी को पुनर्विनीकरण किया जाता है और अब Nagpur अपने सीवेज के पानी को महाराष्ट्र सरकार के बिजली संयंत्र को बेचता है और एक साल में लगभग 325 करोड़ रुपए कमाता है। उन्होंने कहा कि आज के वक्त में कुछ भी बेकार नहीं है। यह नेतृत्व और प्रौद्योगिकी के दृष्टिकोण पर निर्भर करता है कि आप कचरे में धन पैदा कर सकते हैं। अब मैं कोशिश कर रहा हूं कि हम अपशिष्ट जल में धन पैदा कर सके। हर नगर पालिका के पास ये पानी है, इसलिए लोगों को प्रशिक्षित करें ताकि इस पानी से ग्रीन हाइड्रोजन का उत्पादन किया जा सके। हमारे पास ठोस कचरा है जिसे सस्ती दर पर बिजली देकर सौर छतों द्वारा कवर किया जा सकता है, इसलिए बिजली सस्ती आती है और हमारे पास पानी है और इलेक्ट्रोलाइजर्स अब भारत द्वारा उत्पादित किए जाते हैं। हम ग्रीन हाइड्रोजन का उत्पादन कर सकते हैं और यह एक वैकल्पिक ईंधन हो सकता है। इस पर सभी बसें, ट्रक, कार चलाई जा सकती है। ये मुश्किल नहीं है। मैंने एक हाइड्रोजन कार खरीदी है जिसे मैं दिल्ली में चलाने जा रहा हूँ, क्योंकि लोग लीक से हटकर विचारों को स्वीकार करने में समय लेते हैं। अन्य नवीन परियोजनाएं के बारे में बात करते हुए नितिन गडकरी ने कहा कि उनके कमरे की एक दीवार पर उन्होंने गाय के गोबर से पेंट करवाया है। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले अब तक दुनिया भर के करीब तीस देशों में सामने आ चुके हैं। इसके साथ ही दूसरी लहर के दौरान कहर बरपाने वाले वायरस के डेल्टा वेरिएंट के नए मामलों ने भी जोर पकड़ना शुरू कर दिया है, जिसकी वजह से दुनिया भर में पाबंदियों का दौर एक बार फिर शुरू हो गया है। किसी देश में विदेशी उड़ानों को प्रतिबंधित किया जा रहा है तो कहीं पर दक्षिण अफ्रीका से आने वाले लोगों की आरटीपीसीआर टेस्ट हवाई अड्डों पर करने के बाद आइसोलेट किया जा रहा है। भारत में भी ओमिक्रॉन के दो कंफर्म केस मिलने के बाद दक्षिण अफ्रीका से आने वाले यात्रियों की जांच तेज कर दी गई है। तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सिंगापुर से आने वाला एक यात्री कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। उसे एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
जीनोम सीक्वेंसिंग टेस्ट के लिए सैंपल चेन्नई और बेंगलुरु भेजे गए हैं। इसके अलावा चेन्नई में ब्रिटेन से आने वाला एक दूसरा यात्री भी कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। उसे King Institute of Preventive Medicine Chennai के एक विशेष वार्ड में भर्ती कराया गया। जीनोम सीक्वेंसिंग टेस्ट के लिए उसका नमूना भी चेन्नई और बेंगलुरु भेज दिया गया है। राजस्थान के जयपुर में दक्षिण अफ्रीका से लौटे चार लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इन सभी का सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग की जांच के लिए भेज दिया गया है। तमिलनाडु में सिंगापुर से लौटा एक शख्स भी कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। केरल में राजनीतिक रंजिश थमने का नाम नहीं ले रहा है। इस प्रदेश में माकपा और आरएसएस के बीच अदावत हिंसक होती जा रही है। यहाँ के पलक्कड़ में 15 नवंबर को आरएसएस के कार्यकर्ता एस संजीत की भी चाकू घोंपकर हत्या कर दी गई थी। वो 27 साल के थे। उनकी हत्या 50 से ज्यादा बार चाकू घोंपकर की गई थी। इस मामले में पीएफआई की राजनीति शाखा एसडीपीआई के दो पदाधिकारियों को गिरफ्तार किया गया था। अब पथानामथिट्टा के तिरुवल्ला इलाके में माकपा के स्थानीय नेता पीबी संदीप कुमार की हत्या कर दी गई। अज्ञात हमलावरों ने चाकू मारकर हत्या की घटना को अंजाम दिया है। हालांकि अपराधियों का पता अब तक नहीं चल पाया है। माकपा ने संदीप कुमार की हत्या का आरोप आरएसएस पर लगाया है। जिला भाजपा ने बयान जारी कर इस आरोप को बेबुनियाद बताया है। केरल के पेरिंगारा गांव के रहने वाले संदीप कुमार 34 साल के थे और माकपा के स्थानीय सचिव थे। पुलिस ने बताया कि कुमार ने कथित तौर पर शराब के नशे में आरोपी और एक दुकानदार के बीच उठे विवाद को सुलझाने की कोशिश की, जिसके बाद उनका बाइक से पीछा किया गया और कई बार चाकू से वार कर हत्या को अंजाम दिया गया। कुमार के शरीर पर चाकू से वार के 11 निशान थे। उनकी मौत अस्पताल पहुंचने से पहले ही हो गई थी। माकपा ने इसे राजनीतिक रंजिश का परिणाम बताया है।
दुनिया कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के तेज गति को देख हैरान है। बीते 9 दिनों के अंदर ओमिक्रॉन दुनिया के 30 देशों में फैल चुका है। यूरोप, अमेरिका, यूएई, जापान समेत अब भारत में भी इसकी दस्तक हो चुकी है। वहीं भूवैज्ञानिकों की एक टीम को पेरू के केंद्रीय तट पर करीब 800 साल पुरानी एक ममी मिली है। यह ममी सैकड़ों सालों से जमीन के नीचे एक मकबरे में दबी थी। इस बीच भारत को गौरवान्वित करने वाली खबर यह है कि भारतीय अमेरिकी गीता गोपीनाथ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर होगी। वह जियोफ्रे ओकामोटो की जगह लेगी। उधर अमेरिकी ने ये कहा है कि हाइपरसोनिक हथियारों के पीछे चीन की दौड़ से क्षेत्र में तनाव पैदा हो रहा है। चीन का कदम काफी खतरनाक है। इसके अलावा एक बड़ी खबर अंटार्कटिका से है। सभी को मालूम है कि धरती के सबसे दक्षिण में स्थित अंटार्कटिका महाद्वीप 100 से ज्यादा ज्वालामुखी का घर है। वैज्ञानिकों ने चेतावनी दी है कि इन ज्वालामुखी में विस्फोट हो सकता है, जिससे दुनिया भर के समुद्र में जलस्तर बढ़ सकता है। दुनिया भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहें मेरे साथ।
कोरोना वायरस का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन तेजी से दुनिया के देशों में फैल रहा है। 24 नवंबर को दक्षिण अफ्रीका में इस नए वेरिएंट का पहला मामला सामने आया था। उसके बाद से इसमें लगातार फैलाव हो रहा है। बीते 9 दिनों के अंदर ओमिक्रॉन दुनिया के 30 देशों में फैल चुका है। यूरोप, अमेरिका, यूएई, जापान समेत अब भारत में भी इसकी दस्तक हो चुकी है। डॉक्टरों का कहना है कि इसका आरओ फैक्टर 12 से 18 गुना ज्यादा हो सकता है।
ऐसे में ये वायरस काफी तेजी से फैल सकता है। ओमिक्रॉन वेरिएंट में तिरपन म्यूटेशन हो चुके हैं और बत्तीस म्यूटेशन इसके स्पाइक प्रोटीन में है। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये वेरिएंट कितना खतरनाक है। अभी तक घाना में तैंतीस और स्पेन में तीन मामले सामने आए हैं। बोत्सवाना में ओमिक्रॉन के उन्नीस मामले सामने आए हैं। दक्षिण अफ्रीका सतहत्तर, ब्रिटेन में बाईस, नाइजीरिया में तीन, ऑस्ट्रिया में एक, दक्षिण कोरिया में पाँच, ऑस्ट्रेलिया में सात, बेल्जियम में एक, ब्राजील में तीन, चेक गणराज्य में एक, फ्रांस में एक, इटली में नौ, जर्मनी में नौ, स्वीडन में तीन, इजराइल में चार, जापान में दो, हांगकांग में चार, नीदरलैंड्स में सोलह, नॉर्वे में दो, स्पेन में दो, पुर्तगाल में तेरह, कनाडा में छह, डेनमार्क में चार, अमेरिका में एक, यूएई में एक मामले अब तक सामने आए हैं। अब नेपाल ने भी ओमिक्रॉन की भयावहता देखते हुए हांगकांग सहित नौ देशों के नेपाल में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है। भूवैज्ञानिकों की एक टीम को पेरू के केंद्रीय तट पर करीब आठ सौ साल पुरानी एक ममी मिली है। इस ममी के बारे में पुरातत्वविदों ने हैरान कर देने वाली जानकारी दी है। पुरातत्वविदों के मुताबिक ये ममी सैकड़ों सालों से जमीन के नीचे एक मकबरे में दबी थी। इस ममी को इतने अजीब तरीके से दफनाया गया था जिसे देखकर पुरातत्वविद भी हैरान रह गए थे। एक्सपर्ट के मुताबिक आज से करीब आठ सौ साल पहले पेरू के मध्य तट पर एक मरे हुए व्यक्ति को ममी बनाकर दफन कर दिया गया था। साथ ही उसके शव को खास तरह के कपड़ों से लपेटकर बांध दिया गया था। उसके हाथों को उसके मुंह के ऊपर रखकर रस्सी से बांध दिया गया था। उसके पैर भी बांध दिए गए थे। इसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे उसे बैठी हुई अवस्था में बांध दिया गया हो। अब तक ये पहचान नहीं हुई है कि ये ममी किसी पुरुष की है या स्त्री की, लेकिन इसकी उम्र पच्चीस से तीस साल के बीच रही होगी। खुदाई के दौरान पुरातत्वविदों को इस ममी के साथ कई तरह के सामान मिले हैं। इसमें बर्तन से लेकर सड़ी सब्जियां तक शामिल है। इसके अलावा ममी के साथ पत्थर के औजार भी मिले हैं। बताया जा रहा है कि जिस ममी को गड्ढे से निकाला गया वो हाई इंडियन रीजन का रहने वाला रहा होगा। भारतीय अमेरिकी गीता गोपीनाथ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर होगी। वह जियोफ्रे ओकामोटो की जगह लेगी। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की ओर से बताया गया कि ओकामोटो जल्द ही अपना पद छोड़ देंगे, जिसके बाद गीता गोपीनाथ उनकी जगह कामकाज संभालेगी। वह अभी तक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में बतौर चीफ इकोनॉमिस्ट के रूप में कार्य कर रही थी। गोपीनाथ तीन साल से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में बतौर चीफ इकोनॉमिस्ट के रूप में कार्य कर रही है। वह जनवरी दो हज़ार बाईस में हार्वर्ड विश्वविद्यालय में फिर से शैक्षणिक कार्य शुरू करने वाली थी, लेकिन उन्हें पदोन्नति देकर फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है। गीता गोपीनाथ अब हालांकि अमेरिका की निवासी है, पर भारत से उनका करीबी नाता रहा है। उनका जन्म भारत में हुआ था। गीता गोपीनाथ बचपन में पढ़ाई में बहुत अच्छी नहीं थी। उनके पिता गोपीनाथ ने एक इंटरव्यू में कहा था कि सातवीं तक गीता के पैंतालीस फीसदी नंबर आते थे, लेकिन इसके बाद वह नब्बे फीसदी नंबर लाने लगी। स्कूल के बाद गीता ने मैसूर में महाराजा पीयू कॉलेज ज्वाइन किया और साइंस की पढ़ाई की। तब उनके मार्क्स अच्छे थे और वह इंजीनियरिंग या मेडिसिन में जा सकती थी, लेकिन उन्होंने इकोनॉमिक्स में बीए ऑनर्स करने का फैसला किया।
अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने कहा कि हाइपरसोनिक हथियारों के पीछे चीन की दौड़ से क्षेत्र में तनाव पैदा हो रहा है। उन्होंने कहा कि चीन की तरफ से आने वाले किसी भी संभावित खतरे से निपटने के लिए अमेरिका तैयार रहेगा। दक्षिण कोरिया के साथ सुरक्षा को लेकर होने वाली सालाना चर्चा में हिस्सा लेने के लिए ऑस्टिन सियोल पहुंचे थे। इस दौरान दोनों देशों में दक्षिण कोरिया के दो पड़ोसी मुल्कों चीन और उत्तर कोरिया के कारण पैदा हुई चिंताओं पर चर्चा हुई। चीन और उत्तर कोरिया दोनों ही अधिक ताकतवर हथियार बनाने की कोशिश में लगे हैं। उत्तर कोरिया बार-बार मिसाइल टेस्ट करता रहा है। वहीं चीनी सेना ने पिछले कुछ समय में दो बार ऐसे रॉकेट लॉन्च किए हैं जिसने पूरी धरती का चक्कर काटने के बाद अपने टारगेट को निशाना बनाया। माना जा रहा है कि अमेरिका इस टेस्ट को लेकर परेशान है। इसी साल जुलाई में चीन ने एक परीक्षण किया था जिसके बारे में जानकारों का कहना था कि ये हाइपरसोनिक मिसाइल का टेस्ट था। हालांकि चीन का कहना था कि ये पुराने अंतरिक्ष यान को फिर से इस्तेमाल करने से जुड़ा टेस्ट था। ऑस्टिन ने कहा कि चीन जिस सैन्य क्षमता का विकास कर रहा है उसे लेकर हमें चिंता है, क्योंकि इससे क्षेत्र में तनाव पैदा हो रहा है। धरती के सबसे दक्षिण में स्थित अंटार्कटिका महाद्वीप 100 से ज्यादा ज्वालामुखी का घर है। ये ज्वालामुखी बर्फ की मोटी परत के नीचे छिपे हुए हैं। वैज्ञानिकों ने चेतावनी दी है कि इन ज्वालामुखी में विस्फोट हो सकता है, जिससे दुनिया भर के समुद्र में जलस्तर बढ़ सकता है। ये चेतावनी ऐसे समय पर आई है जब हाल ही में वैज्ञानिकों ने धरती के सबसे बड़े ज्वालामुखी क्षेत्र का खुलासा किया है। वैज्ञानिकों के मुताबिक अंटार्कटिका महाद्वीप के पश्चिमी तरफ बर्फ की मोटी चादर के 2 किलोमीटर नीचे ये ज्वालामुखी मौजूद है। इनमें से एक ज्वालामुखी तो करीब 4000 मीटर ऊंचा है। भूवैज्ञानिकों ने कुछ समय पहले कहा था कि कभी भी ये ज्वालामुखी काफी ज्यादा पानी पिघला सकते हैं। ये पानी धीरे-धीरे पिघलेगा और फिर समुद्र में मिल जाएगा, जिससे जल स्तर बहुत बढ़ जाएगा। बता दें कि धरती का 80% ताजा पानी अंटार्कटिका पर है। अगर ये पिघल जाए तो समुद्र का जलस्तर विश्व भर में 60 मीटर तक बढ़ जाएगा। वैज्ञानिकों के मुताबिक इससे हमारी धरती इंसानों के रहने लायक नहीं रह जाएगी। वैज्ञानिकों का कहना है कि ज्वालामुखी में विस्फोट इस पूरी प्रक्रिया को गति दे सकता है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।